Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरिप्रिय पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में व्यक्तित्व मापन की विधियों पर, और इस वीडियो में खासकर हम लोग प्रक्षेपी विधियों पर बात करेंगे। इसमें T A T, C A T, I B T और SCT पर डिटेल से बात होगी। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप पिछली वीडियो भी देख सकते हैं। telegram group से जुड़ सकते हैं, जिससे आपको वहां से पीडीएफ मिल जाएंगी और अच्छे से पढ़ सकते हैं। telegram group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, पहले तो हम लोग थ्योरी पढ़ेंगे, लास्ट में आपको कुछ प्रश्न करने को मिलेंगे जिससे आप जान पाएंगे कि आपने मेरी वीडियो से कितना सीखा। तो शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो, व्यक्तित्व मापन की विधियाँ। तो पढ़ेंगे व्यक्तित्व मापन को। देखिए, जो व्यक्तित्व का मापन है ये दो विधियों द्वारा होता है, प्रक्षेपी विधि और अप्रक्षेपी विधि। इस वीडियो में बात होगी प्रक्षेपी विधियों पर। देखिए, जो प्रक्षेपी शब्द था सर्वप्रथम सिगमंड फ्रायड ने दिया था, और इस विधि में जो है अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। अचेतन मन कैसा मन होता है? जो चेतना में नहीं होता है, और इस मन में जो है दबी हुई इच्छाएं, भावनाएं होती हैं। ठीक है, इन विधियों द्वारा जो भी निष्कर्ष निकाले जाते हैं वो सत्य, उपयोगी और वास्तविकता पर आधारित होते हैं। इन विधियों में व्यक्तित्व मापन के लिए चित्रों, आकृतियों, उद्दीपक वस्तुओं को काम में लाया जाता है। ठीक है, तो प्रक्षेपी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है सिगमंड फ्रायड ने किया था, और प्रक्षेपी विधियों में जो है अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। इन विधियों में जो भी निष्कर्ष होते हैं वो सत्य, उपयोगी और वास्तविकता पर आधारित होते हैं। और इन विधियों में व्यक्तित्व मापने के लिए जो है चित्रों, आकृतियों और उद्दीपक वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है। देखिए, जानते हैं कुछ प्रक्षेपी विधियां, इनके बारे में बात होगी आगे डिटेल से। तो कौन-कौन सी प्रक्षेपी विधियां हैं? TAT यानी thematic apperception test, CAT children apperception test, IBT ink blot test, चौथी है SCT sentence completion test. ठीक है, तो एग्जाम में पूछ सकता है कि TAT का पूरा नाम क्या है, CAT का पूरा नाम क्या है, IBT का पूरा नाम क्या है और SCT का पूरा नाम क्या है। तो इंग्लिश में भी आ सकता है और हिंदी में भी आ सकता है। हिंदी में अभी आगे बात करते हैं। तो, तो जानेंगे TAT के बारे में। देखिए, TAT का पूरा नाम था थेमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट। ठीक है, हिंदी में जिसे प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या कथा प्रसंग परीक्षण या कह सकते हैं कथानक बोध परीक्षण कहा जाता है। और TAT जो है ये मॉर्गन और मुरे ने 1935 में दिया था। ठीक है।
और इसमें कुल 30 प्लस एक मतलब 31 कार्ड का प्रयोग होता था इस TAT परीक्षण में। 31 कार्ड्स में से देखिए 30 कार्ड ऐसे थे जिन पर फिगर बना हुआ था और एक कार्ड जो आपका था वो एकदम ब्लैंक था, यानी खाली था। 30 कार्ड्स में 10 पर जो है महिला का चित्र बना हुआ था, 10 कार्ड ऐसे थे जिस पर पुरुषों का चित्र बना हुआ था और 10 कार्ड ऐसे थे जिस पर महिला और पुरुष दोनों के चित्र बने हुए थे। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे, यही लिखा हुआ है कि इसमें कुल 31 कार्ड का प्रयोग होता था, जिसमें 10 कार्ड पर जो है महिला का और 10 कार्डों पर पुरुषों का, और जो 10 शेष कार्ड थे उन पर दोनों महिला और पुरुष के चित्र बने हुए थे और एक कार्ड ऐसा था जो क्या था, खाली था। ठीक है, इनमें से 20 कार्डों का प्रयोग जो है होता था बच्चों को दिखाने के लिए। कार्ड्स दिखाने के बाद जो है बच्चों को कहानी लिखने के लिए कहा जाता था, जिसके लिए बालकों को 5 मिनट का टाइम दिया जाता था। ठीक है, और जब बच्चे कहानी लिख लेते थे 5 मिनट में तो कहानी को चेक किया जाता था, देखा जाता था कि कहानी में बच्चों ने कैसे शब्द प्रयोग किए हैं, कौन से विचार, संवेग और किस प्रकार की अभिरुचि और अभिवृत्ति को दर्शाया है, तो इसको जांचा जाता था और परखा जाता था और उसी के आधार पर जो है बच्चों के व्यक्तित्व का निर्धारण किया जाता था। ठीक है, और यह जो परीक्षण था TAT परीक्षण, यह 14 वर्ष से अधिक बालकों के लिए था। TAT का भारतीयकरण उमा चौधरी जी ने किया था। एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि जो TAT परीक्षण है उसका पूरा नाम है थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट। ठीक है, इसको मार्गन और मुरे ने 1935 में दिया था। इसमें 31 कार्डों का प्रयोग होता था, 30 कार्डों पर चित्र बने हुए थे, एक कार्ड जो आपका था वो खाली था। ठीक है, और 14 वर्ष से अधिक बालकों के लिए जो है ये प्रयोग किया जाता है। अगला है CAT। देखिए CAT का पूरा नाम है चिल्ड्रन अपरसेप्शन टेस्ट, बाल संप्रत्यय बोध परीक्षण। ठीक है, इसको लियोपोल्ड बेलक ने 1948 में दिया था। इसमें कुल 10 कार्डों का प्रयोग होता है। इन कार्डों पर विदेशी जानवरों का चित्र बना हुआ था और ये जो जानवर थे ये मनुष्य की भांति जो है कार्य कर रहे थे और व्यवहार कर रहे थे। यानी जो 10 कार्ड थे उस पर विदेशी जानवरों का चित्र बना हुआ था और वो जानवर जो है एक मनुष्य की भांति कार्य और व्यवहार कर रहे थे। इन कार्डों को दिखाकर बालकों को कहानी लिखने के लिए कहा जाता था। कहानी के आधार पर व्यक्तित्व की घोषणा की जाती थी। यानी जैसे बच्चों को कार्ड दिखाए जाते थे और उन कार्डों को दिखाकर जो है बच्चों से कहा जाता था कि आप लोग जो है आप कहानी लिखिए, और जब वो कहानी लिख लेते थे तब देखा जाता था कि उन्होंने कैसे शब्दों का प्रयोग किया है, कैसे संवेगों का प्रयोग किया है, किस प्रकार की लैंग्वेज यूज करी है, तो उसी हिसाब से जो है उनके व्यक्तित्व का निर्धारण किया जाता था। और यह जो CAT था, चिल्ड्रन अपरसेप्शन टेस्ट, ये तीन से ग्यारह वर्ष के बालकों के लिए होता था। इसका भारतीयकरण जो है उमा चौधरी ने किया था, लेकिन यह परीक्षण भारत में लागू नहीं किया जा सका क्योंकि जो कार्ड थे उन पर जो चित्र बने हुए थे वो विदेशी जानवरों के थे और जो भारतीय बच्चे थे वो उनके बारे में जानते ही नहीं थे, तो कहानी क्या लिखेंगे, तो इस वजह से जो है ये भारत में लागू नहीं हो सका। तो CAT परीक्षण जो है चिल्ड्रन अपरसेप्शन टेस्ट जो है लियोपोल्ड बोलेक ने 1948 में दिया था। इसमें 10 कार्डों का यूज होता है और ये तीन से ग्यारह वर्ष के बालकों के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला है हमारा स्याही धब्बा परीक्षण, IBT इंक ब्लॉट टेस्ट। देखिए स्याही धब्बा परीक्षण जो है हरमन रोसा ने 1921 में दिया था और इसमें 10 कार्ड होते थे। ठीक है, पांच कार्ड पर जो है काले और सफ़ेद रंग के धब्बे होते थे, दो कार्ड जो थे उन पर काले, भूरे और लाल रंग के धब्बे पाए जाते थे और तीन कार्ड ऐसे होते थे जिन पर विभिन्न रंगों के धब्बे होते थे। ठीक है, और ये कार्ड जो है बच्चों को दिखाए जाते थे। ठीक है, मान लीजिए इस धब्बा बना हुआ है, किसी पे काले सफ़ेद बने हुए हैं, किसी पे काले भूरे लाल बने हुए हैं, तो इस प्रकार के कार्ड जो है बच्चों को दिखाए जाते थे और उनसे मौखिक प्रश्न पूछे जाते थे कि बताओ बच्चों इस पर क्या बना हुआ है। लेकिन उस पर तो धब्बे बने हुए थे, लेकिन बच्चे जिस हिसाब से जो है प्रश्नों के उत्तर देते थे उसी हिसाब से जो है उनका व्यक्तित्व का निर्धारण किया जाता था। ठीक है, तो IBT जो है हरमन रोसा ने 1921 में दिया था। इसमें 10 कार्ड प्रयोग किए जाते हैं और इन्हीं कार्डों को दिखाकर जो है बच्चों से प्रश्न पूछे जाते थे और उन्हीं के अनुसार जो है उनका व्यक्तित्व का निर्धारण किया जाता था। यही लिखा हुआ है, इन कार्ड्स को दिखाकर बच्चों से मौखिक प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रश्नों के उत्तर के आधार पर व्यक्तित्व का निर्धारण किया जाता था। ठीक है, तो आप IBT भी समझ गए होंगे। अब हमारा है SCT, वाक्य पूर्ति परीक्षण, सेंटेंस कंप्लीशन टेस्ट। देखिए SCT जो था ये पाइन और टेंडलर ने 1930 में दिया था। ठीक है, इस परीक्षण में बालक को रिक्त स्थानों के आधार पर कहानी, पंक्तियां, वाक्य दिए जाते थे और इन्हें पूरा करने के लिए बच्चों को कुछ उद्दीपक शब्द दिए जाते थे। बालक जिन शब्दों को काम में लेता था उसी के आधार पर जो है मनोवैज्ञानिक बालक के व्यक्ति की व्यक्तित्व की घोषणा करते थे।
ठीक है, जैसे SCT जो है तो बच्चों को जो है एक कहानी दे दी जाती थी चार पांच लाइन की, ठीक है, और उसमें जो है जगह छोड़ दी जाती थी और बच्चों को कुछ शब्द दे दिए जाते थे, उद्दीपक शब्द, और उनको जो है बच्चों को इन खाली जगह पर भरना होता था। और जैसे ही शब्द, जिस प्रकार के शब्द जो है बच्चे यूज करते थे, उसी हिसाब से उनके व्यक्तित्व का निर्धारण कर दिया जाता था। तो ये जो हमारा टॉपिक था यहीं पर समाप्त होता है। एक बार मैं आपको सरसरी निगाह से बता देता हूँ, ठीक है, और उसके बाद जो है हम लोग प्रश्न करेंगे। देखिए, जो आपका TAT था, थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, वो किसने दिया था? वो मॉर्गन और मुरे ने 1935 में दिया था। और ये इसमें 31 कार्ड्स का यूज था, जिसमें 30 कार्ड पर चित्र बने हुए थे, 10 कार्ड पर महिला का चित्र, 10 कार्ड पर पुरुषों का चित्र, 10 पर महिला पुरुष दोनों का चित्र, और एक जो आपका था वो खाली था, और ये 14 वर्ष से अधिक बालकों के लिए प्रयोग किया जाता था। CAT जो था आपका चिल्ड्रन परसेप्शन टेस्ट, ठीक है, वो 1948 में किसने दिया था? लियोपोल्ड बोलेक बेलक ने दिया था, ठीक है, और ये 3 से 11 वर्ष के बालकों के लिए प्रयोग किया जाता था। इसमें 10 कार्ड यूज किए जाते थे। IBT आपका क्या था? स्याही धब्बा परीक्षण, इंक ब्लॉट टेस्ट, वो हरमन रोसा ने 1921 में दिया था, इसमें 10 कार्डों का प्रयोग होता था। SCT जो है पाइन और टेंडलर ने दिया था 1930 में, ठीक है। तो आइए अब करते हैं प्रश्नों को। देखिए, जो प्रश्न है आपके लिए एक मॉक टेस्ट के रूप में है, छः प्रश्न हैं इस वीडियो में, और जितने भी आप सही करिएगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। प्रश्न है, बाल संप्रत्यय बोध परीक्षण जो है किसने दिया था? Hermann Rorschach, Leopold Bellak, Murray Morgan, Pine और टेंडलर। चिल्ड्रन अपरसेप्शन टेस्ट जो है ये लियोपोल्ड बेलक ने दिया था 1948 में, ठीक है, बी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, TAT का पूरा नाम क्या है? Theory of teacher test, theory of apperception test, thematic apperception test या थर्मो ऑफ टीचर टेस्ट। तो TAT का पूरा नाम क्या था? थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, ठीक है, सी ऑप्शन आपका इसमें सही होगा। अगला है, TAT में यानी थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट में कुल कितने कार्डों का प्रयोग होता था? 20, 25, 31 या 28 का? बताइए आप लोग। तो TAT में जो है 31 कार्ड्स का यूज होता था, ठीक है। एक तो आपका ब्लैंक होता था, 30 ऐसे कार्ड थे जिस पर 10 पर जो है महिला का चित्र, 10 पर पुरुष का चित्र और 10 पर महिला और पुरुष दोनों का चित्र बना हुआ होता था, ठीक है। TAT जो है मॉर्गन और मुरे ने 1935 में दिया था। अगला प्रश्न है, कथा प्रसंग परीक्षण या कथानक बोध परीक्षण जो है ये किसने दिया था? मुरे और Morgan, Leopold Bellak, Rosa, Pine और टेंडलर। तो ये दिया था मुरे और मॉर्गन ने, ठीक है। थेमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट वही तो है, हिंदी में ये लिखा हुआ है।
अगला है, स्याही धब्बा परीक्षण किसने दिया था? युंग, पाइन और टेंडलर, हार्मन रोसा, बेलक। तो स्याही धब्बा परीक्षण जो है सभी को पता होगा, हार्मन रोसा ने 1921 में दिया था। इसमें कितने टोटल कार्ड्स थे? 10। अगला है SCT, sentence completion test, वाक्य पूर्ति परीक्षण जो है ये किसने दिया था? स्किनर ने, पाइन और टेंडलर ने, वाटसन और बेलक ने। तो SCT किसने दिया था? बिल्कुल सही जवाब, पाइन और टेंडलर ने दिया था 1930 में। तो इस प्रकार से जो है हमारा आज का वीडियो जो था प्रक्षेपी विधियां व्यक्तित्व मापन की, तो यहीं पर समाप्त होती हैं। जितने भी प्रश्न आप सही करें हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। छः में से जितने भी प्रश्न आप सही करें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, धन्यवाद।